और ओनलाइन पैसा कमाने की बेस्ट एडवाइज जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें सिंप्ले रंड चैनल को बेल आइकन दबाना ना भूलें हमस्कार दोस्तों आपको बहुत बहुत सुवागत है हमारे आपके सिंप्लेंड चैनल में दोस्तों आज सी वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है आज की वीडियो में आपके लेका हैं बहुत बढ़ी ओफर यह कह लिजी आप देख धमाकेदर ओफर या हम इसे लूट ओफर भी कह सकते हैं क्योंकि इस ओफर में दोस्तों आप फ्री में 10 रुप अपने वॉलेट में एड कर सकते हैं तो जी हां दोस्तों यह ओफर बहुत ही खास है और अगर आप एक दुकानदार है या दोस्तों आप रिचार्स तो करते होंगे कभी ना कभी तो आप रिचार्स करेंगे तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है तो आप प्लीज मेरा आपस बस एक ही निवे देना आप प्लीज वीडियो को पूरा देखें क्योंकि अगर आप एक भी स्टप मिस कर देंगे तो आप इस ऑफर का लाब नहीं उठा पाएंगे वीडियो को जरूर लाइक कीजिए क्योंकि आप एक एक लाइक हमारे बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिख रहे है लाल बट कर लेना है तो मैं अप्लिकेशन को उपन कर लेता हूं और इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो यहां से दोस्तों जैसा कि आपको यहां पर रिचार्ज करना है तो जो हमारा प्रोमो कोड है वह है FC10 तो यहां से आपको मॉबाइल पर क जाता है और मिल जाता है और दोस्तों यह 25 बाद जाता है तो आपके बहुत ज़ादा टाइम है तो यहां से आपको कैसे क्लिक करना है तो यहां टॉप अप में जाकर मैं 20 सेलेक्ट कर लेता हूं और यहां से अब आपके सामने एक option आएगा यह मतलब payment का तो यहां से balance के सामने प्रोम कोड है तो यहां पर रिचार्ज करनेंगे 20 रुपए का तुरंत हमें 10 रुपए कैश बैक मिल जाएगा फ्री में और हमारा 20 रुपए रिचार्ज पड़ेगा बिल्कुल और बिल्कुल 10 रुपए में दोस्तों आपको प्रसीड टू पेपर क्लिक कर देना है और यहां से अपना डेबिट कार्ड स यूपी आई नेट बैंकिंग में से किसी एक भी पेमेंट मेथट को सिलेक्ट करके अपनी पेमेंट कंप्लीट कर सकते हैं तो जैसी दोस्तों आपका 20 रुपए कैश बैक मिल जाएगा और आपका 20 रुपए रिचार्ज पड़ेगा 10 रुपए में तो आपको हो जाएगा 10 यहीदा दोस्तों इस वीडियो में मैं अमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट करना मत बूलेगा मैं पूरी कोशिश करूंगा अपने दोस्तों साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए तो अभी के लिए बैस नहीं जाहिन बने में